नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अनिल कुमार कार्की, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग से। मैं आप लोगों के सामने उत्तराखंड लोक साहित्य के अंतर्गत लोक कथाओं की रोमांचक दुनिया को प्रस्तुत करना चाहता हूँ, उनके परिदृश्य और परिचय को। जैसा कि आप जानते हैं, उत्तराखंड का लोक साहित्य एम एच एल दो सौ पाँच में जो इकाई सात है, वो लोक कथाओं के संदर्भ में आपसे बात करती है। हमारा जो उद्देश्य है, हमारा उद्देश्य है लोक कथाओं से परिचय, परंपरागत समाजों की सामूहिक अभिव्यक्ति को समझना, लोक कथाओं में अंतर्निहित साहित्यिक संपदाओं को जानना और लोक कथाओं के वैश्विक परिदृश्य को समझना। इन बिंदुओं के अंतर्गत हम अपनी बात रखेंगे। सबसे पहला जो सवाल है वो ये है कि लोक क्या है। लोक को तरह तरह के विद्वानों ने अलग अलग तरह से व्याख्या किया है और अगर हम इसको सीधे सीधे बोलें तो लोक भौगोलिक सांस्कृतिक रूप से एक अलग पहचान रखने वाला परिवेश, विशिष्ट क्षेत्र या इलाका और उसमें रहने वाले मनुष्य, जानवर, पेड़, चराचर जितना भी अखिल जगत है वो सब एक इकाई जो है वो लोक कहलाती है। वैसे लोक का जो विशद अर्थ है भारतीय चिंतन के आधार पर, उसमें उसका अभिप्राय जन से है, यानी आम लोगों से, आम जनमानस के लिए व्यवहृत किया गया है। एक उक्ति भी है, लोकानाम जनपदवासी जनः, अर्थात लोक में विभिन्न जनपदीयताएं होती है और उसमें वास करने वाले लोग जन हैं। कथा, कोई भी जो कथा है वो इन बिंदुओं को मिलाने से बनती है। पहला बिंदु है कथा वस्तु, जिसमें आरंभ, अवरोह, चरम स्थिति आदि चीजें आती है। दूसरा है पात्र, पात्र में गुण दोष के साथ कथा का संचलन होता है। चरित्र चित्रण, विभिन्न चरित्रों के माध्यम से कथा के भीतर एक स्वाभाविकता का उत्पन्न किया जाता है। कथोपकथन यानी संवाद, जो कहानी का सबसे प्रमुख अंग भी माना जाता है। मानसिक अंतर्द्वंद्व एवं अन्य मनोभावों को प्रकट करने के लिए कथोपकथन एक जरूरी तत्व है। देश काल वातावरण, देश काल वातावरण किसी भी कथा को वास्तविक बनाता है और भाषा शैली प्रस्तुतिकरण को कलात्मक ढंग प्रदान करती है। और उद्देश्य, कहानी का उद्देश्य केवल मनोरंजन नहीं होता, अपितु उसका एक निश्चित उद्देश्य भी होता है। और लोक कथाएं अपने आप में एक स्मृति कोश भी होती है, तो एक तरह से वो मौखिक इतिहास को, अपनी शब्दावलियों को अपनी आगामी पीढ़ियों तक ले जाने का काम भी करती है। इसलिए लोक कथाओं में कहानियों का जो उद्देश्य है वो अपनी परंपराओं का अपने आने वाली पीढ़ियों को हस्तांतरित करना भी होता है।
लोक कथा किसे कहेंगे? ये सवाल बार बार टकराता रहा है लोगों में कि लोक कथा किसे कहेंगे। तो उसका जो सीधा सरल सा अर्थ है वो है ऐसी कहानी जो आपने किसी से मुँह जुबानी सुनी हो, और वो कोई भी हो सकता है, नानी, दादी, बुजुर्ग, यानी जो आपने सुनी है। और जब आप इसे सुनेंगे तो आप इसे हूबहू सुनाएँगे या कुछ जोड़ अपने हिसाब से जोड़ घटाकर या समय के अनुरूप ढालकर या इसी क्रम में। तो जो लोक कथाएँ होती है वो हमेशा जुड़, उनमें नए संदर्भ जुड़ते रहते हैं, नए शब्दावलियाँ जुड़ती रहती है। हूबहू के लिए कुमाऊनी में एक शब्द प्रचलन में है, एन मैन। लोक कथाओं में साहित्यिक संपदाएँ। जब हम लोक कथाओं की बात करते हैं, क्योंकि ये एक लिखित शास्त्रों से इतर ग्रामीण जीवन की मौखिक परंपरा है और इसमें वो अपने ज्ञान को सहेज कर चलता है। लोक कथाओं में विभिन्न किस्म की साहित्यिक संपदाएँ होती है, जैसे किस्से, पहेली, लोकोक्ति, मुहावरे, चुटकुले, टोटम। टोटम का मतलब यहाँ पर है उनकी लोकल परंपराओं पर जो उनके, जिनको वो पूछते हैं या जिन पर उनकी आस्था है, उनसे संबंधित कथाएँ और उनसे संबंधित जो मिथक है उन पर, और आख्यान। आख्यान उनके नायकों के जो वर्णन है वो लोक कथाओं के भीतर पाए जाते हैं। तो एक तरह से लोक कथाएँ अपने आप में एक आ, समग्र साहित्यिक विधा है। लोक कथाओं की व्यापकता, जो लोक कथाएँ हैं उनकी व्यापकता बहुत बड़े स्तर पर है। मानव शास्त्री ये मानते हैं कि दुनिया की सारी लोक कथाओं में एक तरह की समानताएँ पाई जाती है। दुनिया की सबसे पुरानी लोक कथाएँ पंचतंत्र पांचवी सदी है, जिसका उल्लेख बौद्ध ग्रंथों में भी मिलता है। जापान, चीन, कजाकिस्तान, दागिस्तान, दक्षिण अफ्रीका के आदिम समूहों के अलावा भारत के आदिवासी पहाड़ी इलाकों में लगभग मिलती जुलती मौखिक कथाएँ पाई जाती है। कथा सरित सागर की कहानियाँ अरेबियन नाइट्स, अलिफ लैला में भी मिलती है, जिसे दुनिया के जाने माने लेखकों, यहाँ तक कि शेक्सपियर के संघर्ष संग्रहों में भी ढूंढा जा सकता है। कौन है कथा बनाने वाला? ये जो लोक कथाएँ हैं ये कैसे बनती है? कुछ विद्वानों का कहना है कि लोक कथा एक सामूहिक उत्पादन है, यानी लोगों की एक बातपोसी है, एक अंदाज है, और लोगों ने किसी चीज़ पर कहना शुरू किया है, फिर उस पर चीज़ें जुड़ती चली गई है, जुड़ते जुड़ते कथाओं ने अपना रूप लिया है।
इसलिए ये इसका कोई एक व्यक्ति इसको कहने वाला नहीं है। और दूसरा जो है वो है इसका जो बिंदु है वो है बात पोशी या अंदाजे बयां। क्योंकि लोक कथा में जो मेन कथा जिसने कही होगी वो गौण इसलिए भी हो जाता है क्योंकि लोक कथाएँ बहुत ज़्यादा बात पोश पर टिकी होती है, यानी अंदाजे बयां पर टिकी होती है, यानी कहन पर टिकी होती है। तो जो कहने वाला होता है वो अपने तरह तरह के आवाज़ों को निकालता है, बादलों के आवाज़ बनाता है, बच्चों के सामने जब कथा बोलता है तो उसमें जानवरों की आवाज़ें निकालता है। तो इसलिए जो बातपोश होते हैं किसी भी समाज के बुज़ुर्ग या बातूनी लोग, वो अपने अंदाजे बयां से एक ऐसा समा बांधते हैं कि जो कथा का मेन जिसने कथा बनाई है उससे ज़्यादा वो बातपोश की कथा हो जाती है। तो बातपोश के लिए कुमाऊनी में जो शब्द प्रचलन में है वो कथवा है, कथैर है, बखड़वा है, फसकिया है। और इसी तरह से जो सुनने वाला है उसके लिए जो शब्द है वो है हुंगरिया। ये और हुंगर दिन भी बोलते हैं। अगर कहानी के बीच में हाँ हूँ कहना बहुत ज़रूरी होता है। कई बार ऐसा होता है कि कोई बुजुर्ग कहानी सुना रहा है या कोई कथा वो आपको कहानी सुना रहा है और हूँ हाँ जो हुंगरिया है वो कहना बंद कर देता है, तो बात पोस के समझ में आ जाता है कि मेरी कहानी अब नीरस हो गई है या आ, मुझे अपनी कहानी रोक देनी चाहिए। और कई बार हूँ हाँ न कहने पर हूँ कथाकार अपनी कहानी रोक देता है। तो कुमाऊनी में एक कहावत है, औ कून बगैर कथ अटकी रहे, यानी हाँ हुंगरा या हाँ हाँ कहानी के बीच में जो शब्द है उसके कहने कहे उसको न कहने के बगैर कथा अटकी हुई है। जब कोई हुंगर यानी हाँ कहने वाला होगा तो कथा आगे बढ़ेगी। तो इसको हम ऐसे भी देख सकते हैं कि जो संवाद है कथागो और उसकी जनता के बीच का, वो कितना आपस में जुड़ा हुआ है एक दूसरे से। अब हम आते हैं विश्व समुदाय में लोक कथाओं का क्या महत्व है। लोक कथाएँ हमें बताती है कि पूरे विश्व का लोक मानव जाति आपस में बहुत गहराई से जुड़ी है। यह लोक कथाएँ सभी महाद्वीपों में फैली है। आर्कटिक के बर्फीले ठंड में रहने वाले एन्यूत एस्किमो से लेकर कालाहाड़ी के उजाड़ ग्राम गर्म रेगिस्तान के बुशमैन तक, नेटिव अमेरिकन के रेड नेटिव अमेरिका के रेड इंडियंस से लेकर हिमालय के चरवाहों, अणवालों, शेरपाओं व हुंजाओं तक, और अफ्रीकी आदिम समूहों से लेकर भारतीय आदिवासी समूहों तक। यह लोक कथाएँ मानव के साझा उपक्रम की गवाही देते हैं। साझा उपक्रम मतलब इस धरती में जो भी इवोल्यूशन हुए, जो भी नई चीज़ें आई, उसके जो मूल तत्व है, कैसे लोगों ने उस पर अलग अलग तरह से अलग अलग समय में सोचा होगा, ये भी ये कथाएँ बताती हैं। और ये कथाएँ एक तरह से पूरी दुनिया में इकसानियत की कथाएँ हैं, एक तरह से हमको जोड़ती है, क्योंकि इनके जो मूल तत्व है वो आपस में बहुत घुले मिले हैं। लोक कथाएँ एक गतिशील मानवीय विधा क्यों है? क्योंकि लोक कथाओं में हमेशा कुछ न कुछ ऐड होता रहता है और एक ही गाँव के तीन अलग अलग उम्र के लोग एक ही कथा को अलग अलग तरह से नरेट कर सकते हैं और अलग अलग आर्थिक हैसियत रखने वाले या जाति आधारित समाजों में अलग अलग जातियों में बटे हुए तीन लोग एक ही कथा को अलग अलग ढंग से सुना सकते हैं। तो और उसमें अपने तरह से ऐड भी कर सकते हैं। तो इसलिए हमने इसको एक गतिशील विधा कहना उचित समझा है। तो इसलिए लोक कथाएँ एक गतिशील मानवीय विधा है, क्योंकि ये दुनिया की साझा विरासत है, धरोहर है, मनुष्य के साझा इतिहास की गवाह है, श्रमशील जनता का इतिहास इनके भीतर है और पूर्व ज्ञानों को ये कथाएँ अगली पीढ़ी तक पहुंचाती है। मानव समाज के प्रति जिज्ञासा बढ़ाती है, परिवेश, पर्यावरण, जीव जंतुओं से लगाव और प्रेम की भावनाएँ भी लोक कथाएँ जगाती है, क्योंकि इनमें एक विशिष्ट भाषाई कौशल होता है और भावनात्मक स्वरूप होने के कारण ये बच्चों के बौद्धिक स्तर के विकास में सहायक होती है। और क्योंकि दुनिया में इंटरनेशनल फोकटेल को लेकर के बहुत बहस है इन दिनों और स्टोरी टेलिंग को लेकर के बच्चों के बीच, तो इसलिए ये लोक कथाएँ हैं जो बच्चों में भाषाई विशिष्टता और भावनात्मक रूप से उनके बौद्धिक विकास को बढ़ाती है। किसी खास समुदाय के जीवन और लोक व्यवहार को जानने का ये महत्वपूर्ण साधन है। परिवार और स्कूल यानी सामुदायिक सामंजस्य बढ़ाने में ये बहुत ही सहायक है। एक बच्चा जो अपनी भाषा में कहानी सुनता है अपने माँ बाप से या अपने बुज़ुर्ग से, अगर वो उस और स्कूल में भी उस कहानी पर बात होती है तो ये एक तरह से स्कूल और परिवेश को आपस में जोड़ने के लिए बहुत ही उपयोगी शिक्षण विधि हो सकती है। लोक कथाओं के प्रकार। विद्वानों ने लोक कथाओं के बहुत सारे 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 वर्गीकरण किए हुए हैं, लेकिन मोटे तौर पर इसमें पुरुष प्रधान, स्त्री प्रधान, राजा रानी प्रजा, कमजोर बलवान, पारिवारिक ताने बाने, रिश्तों की कथाएँ, मृत्यु देवता भूत प्रेत परी चमत्कार की कथाएँ, गपबाज हंसौड़ चतुर व्यक्ति की कथाएँ, जानवरों की कथाएँ, फसल पेड़ों फूलों की कथाएँ और कथाओं की कथाएँ। कथाओं की कथाओं से आशय ये है कि जैसे रामायण, जो उपजीव्य ग्रंथ है, रामायण, महाभारत, उन कथाओं की जो उपकथाएँ हैं, यानी जो लोकल ने निर्माण किया है अपने अनुभवों से, उनमें अपने नायकों, जो नायक है एक तरह से जो राम और कृष्ण है, उनको अपने लोकल के हिसाब से बदल के जो उन्होंने अपनी लोक कथाएँ बनाई है, वो कथाओं की कथाओं के अंतर्गत आते हैं। लोक कथाओं के दुनिया में बहुत बड़े, उनके संकलन के बहुत बड़े प्रयास हुए। लोक कथाओं के लिए अंग्रेजी में फोकलोर शब्द प्रचलन में है, जिसमें फोक का अर्थ है गरीब, गंवार और देहाती। लोर का अर्थ है उस ज्ञान से जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को सुना कर दिया जाता है, जिसकी हम पहले बात कर चुके हैं। इस शब्द को 1846 में अंग्रेज विद्वान विलियम थॉमस ने दिया और 1970 में मौखिक परंपराओं को लिपिबद्ध करने का काम इन्होंने आरंभ किया। 1812 में प्रकाशित ग्रीम ब्रदर्स किताब यूरोपीय लोक कथाओं का सबसे बड़ा संग्रह था और 20वीं सदी की शुरुआत में फ्रांज बोआज और उनके साथियों ने नेटिव अमेरिकन की लोक कथाओं को संकलित करना शुरू किया। तो ये इसके इंटरनेशनल प्रयास हुए, अंतर्राष्ट्रीय प्रयास। लोक कथाओं के जो प्रमुख संकलन है वो इस तरह से है, इस सब की कहानियाँ हैं और तमाम तरह की जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, कथा सरित सागर है, अरेबियन नाइट्स है, ग्रीम बंधुओं की कहानियाँ हैं, विक्रम बेताल है भारतीय भाषा में, पुराण उपनिषद और अन्य कथाएँ हैं। इसके अलावा भारतीय भाषाओं में ए के रामानुजम ने तेईस भारतीय भाषाओं की प्रमुख लोक कथाओं के संकलन निकाले। गिजू भाई बधेका की कहानियाँ हैं, विजय दान देथा की कहानियाँ हैं। रूस भारत मैत्री संबंधों के फलस्वरूप सोवियत संघ मास्को द्वारा हिंदी में अनुदित सोवियत संघ अन्य देशों की कथाएँ हैं और इस तरह के प्रयास लोक कथाओं के संकलन के लिए हुए। तो आज का हमारा विषय था लोक कथाएँ, परिवेश और परिदृश्य। आपने सुना, बहुत बहुत धन्यवाद।